मिना पक्षाल को मारती सुजुकी फ्रॉंग्स अगर आप अंडर 9,000 रूपीस को यह ऐसी कार देख रहे हैं जो कि देखने में काफी बढ़िया हो फीचर्स अच्छे ओफर करे आते हो उस कार में वो डायमेंसन वाइस भी अच्छी रहनी चाहिए और मारकेट में भी न्यू आई हो तो आप मारती सुजुकी फ्रॉंग्स के डेल्टा प्लस वेरियंट को देख सकते हैं क्योंकि 8,73,000 रूपीस के प्राइस पर आपको यह वाली कार मिल जाती है वो इतने प्राइस में आपको टोप मोडल वाले फीजेस दिये जाएंगे फीजेस की कोई भी कमी आपको महसूस नहीं होने वाले कर आप यह वाला वेरियंट लेते हैं तो क्या-क्या फीजेस रहेंगे सब कुछ इस वीडियो में देख लेंगे क्या-क्या फीजेस आपको डेल्टा प्लस वेरियंट में ओफर करेंगे हैं कितना बैली फॉर मनी है क्योंकि सबस्या जो सेल हो रहा है वो उसका डेल्टा प्लस ही वेरियंट है अगर आप बेस मोडल से कंपेर करते हैं इस वाले वेरियंट को तो बन लाए 26,000 रुपीस का प्राइड डिफ्रेंस रहेगा उससे एक लोर वेरियंट आता है डेल्टा जो की सेकंड बेस मोडल है उससे 40,000 रुपीस का प्राइड डिफ्रेंस है तो फिर क्या-क्या फीचर्स इन दोनों से एड़ोन मिलेंगे वो भी हम देख लेंगे बैली फोर मनी है या फिर नहीं है सब कुछ किलिए हो जाएगा विचले फिर जाकतों मैं इसकार की फेंट रुपाइल से फ्रेंड मापको LED इंडिकेटर्स मिल जाएगा और LED DRS डूल फर्निसिनिंग के साथ रहते हैं और यहीं गिरिली सकार की क्रोम मिल जाता आपको यहां पर सुदू की काऊगया लोगो और यहीं इसकार के LED Head Lamps मिल जाएगे नीचे साथ होगी Silver Skid Plate फिर ओबर रोल कुस्तरी की लगेगी इसकार की फेंट रुपाइल वहीं इसकार की इस वाले वेंड मापको प्यानो ब्लैक फिर इसमें एलोई वीस मिल जाएगे जो कि देखने में काफी बढ़िया लगते हैं 15 इंच के रहेंगे बोर्डी के इसकार के मिल जाएंगे इंडिकेटर भी आपको इसी पर मिल जाएगा और वहीं यहां पर फिलेड होगे हैं यहां पर फ्यूमीए लगता प्रेंड लुक ważne साइड की बैक सैरी चेल है देखने में बाद तो बिल्कूर गजव लगते हैं देखने में लीड इंडिकेटर जब ओन होते हैं यह आपको बेस मोडल सी ओफर हो जाते हैं उपर साइड हो गया शाक फैट एंटेना रेड़ स्पोईलर हाई में डिफोगर मिल जाएगा आपको यह इसकी LED टेल लाइट इंडिकेटर भी LED में रहेंगे बैकलाइट में हो गया बल्व फ्रोंस की इस पेर वील एकिए एक्सेयर के भारे में जैसे आपने देका को फीचर्स आपको एक्सेयर से ओफर कर आते हैं जैसे हैं आपको LED DRS मिल जाएंगी 16 इंच के LED रिफलेक्टर एडेम्स जोकि ओटो हैंडेम्स रहेंगे और फीचर्स हैं जैसे बोटी किलर के वार्ड बियम इलेक्टिकली एज़ेश्टिकली फोल्डेवल रेयर पास्टे ट्रे क्रोम ग्रेल यह वाले फीचर्स आपको डेल्टा वेरंट से ही मिलने स्टार्ट हो जाते हैं तो इसका आपको बन पाइंट फाइब लेटर का डूल जैट डूल वीबीटी इंजन मिल जाएगा 1200cc का जो की पेडियूस करता है 88BHP की पावर बने 309 नम का टोर तो इसका अपको करके इंटीर दिखाता हूं फिर क्या क्या ओफर करा जाएगा आपको करके इंटीर में और इंटीर इंटीर करका जो कि देखने में काफी बड़ी असा लगता है आपको है कि अखाए द्रेवर साइब यहां पर हो गिया ब्लैक कलर हो गया गोल्डन कलर मिलने वाला भाल न उट्यर का इलेक्टिकली एज़स्ट कर देखने का फिजिट में नहीं है से एक रेकलाइन करने का मिल जाएगा आपको यहां आपको ट्रैक्शन ओन आपको सब्सक्राइब डेखने वाले हैं आपको क्या-क्या क्या ओफर यह घ्रिंग वील फिर्श में नहीं दिया जाता है इंश्टुमेंट क्लस्टर बीचे मिल जाएगी आपको इसमें दिखते रहेंगी कुछ होगी इसमें अलडड डायट सिटिक मिल जाएगी यहां पर प्रिप लगाने के लिए कि ओडिए रड्राइबर सेड़ अपर अपर कार वन फिनिस मिल जाती है ट्रेक्शन उनुका बटन को दिखाई दिया कार के बोनट को ने के लिए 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 अपर इंजरी शायी बटन आपको इसमें नहीं मिलता है आपको यहां पर फिजिकली किये लगाने पड़ेगी और फिनिस मिल जाती है आपको यहां पर ओटो क्लाइमेट कंट्रोल एसी क्या पावर सोकेट यूएज रिपोर्ट हो गया थोड़ा स्पेस का फोल्डर सोगे दो ओटोमेटिक टांजिशन में रहेगी एक हार कुछ तरह नोब रहेगा यहां पर प्यानो ब्लैक फिनिस हो गई और यहां पर भी आपको कारवन फिर्स मिल जाती है और यह ड्राइवर सेट अवाईजर बैनेटी मिलता है नाई टिकेट होल्डर वह यहां पर मिल जाता आपको जब मैं रेशिट पर चलूंगा आपको दिखा दूंगा और यह यहां यार्ब्यम मैनिल टेनर टेस्मेंट करने सब्सक्राइब पढ़ती है और यह रहेंगी जिन पर डिजाइन है जैसे आप दे सकते हैं और यह डैश होड और और यह रहां काफी ठीठाक साइज रहने वाला एक लबोक्स का और यह रहां को ड्राइवर साइड डोर पावर विंडो कंट्रोल पार्ट वोड़ पेस और स् जाते बहुत अबना को दिखाई दी है अब लेकित दो उसकार की रेट सीट वापर और पर को इतना स्पेस मिल जाएगा ड्राइवर सीट को अपनी हैट के साफ से एजस कर देता हूं जिस आपको साइज से आइडिया होने वाला है कितना लेगरों आपर मेरी हैट सिक्स पर दिखाई दिखाई देया है आपको यहां पर यहां पर ग्लास ग्रैव हैंडल हो गया है आपको यहां पर दिखाई दिया है आपको सभी दिखाएं तो ऐसे आपको सभी दिखाएं तो यह सब्सक्राइब में रहते हैं आपको इस कार में ओफर करे आते हैं एक्षेस देखके कोई भी नहीं कहने वाला है कि मिड वेरेंट है क्योंकि LED डियारस देखने में काफी बढ़िया लगती है LED आपको हैड लैंस मिल जाएंगे ग्रेल भी देखने में काफी बढ़िया लगती है और बैक मापको LED टेल लाइट मिल जाएगी जिस वेरे से टोप मोडल कमी बिल्कुल महसूस नहीं होती है इस वाले वेरेंट में इसी वेरे से सबसे आज़ा सेल होने वाला वेरेंट है वो इस कार का यही वाला है झाल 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 झाल